हेलो फ्रेंट्स मैं रीता अपने यूटूब चैनल और क्रियेटिविटी में आपका स्वागत करते हैं हैपी न्यूए फ्रेंट्स आज हम बनाते हैं गाजर का हलवा हलवा बनाने के लिए फ्रेंट्स सबसे पहले गाजर को छील के हम धुल लेते हैं और फ्रेंड's आज हम बनाएंगे हलुआ बगाइर घिसे हुए ऐसे ये पीस में काट लेते हैं गाज्र उसके बाल गाज्र का हलुआ बनाने में गाज्र को घिसना सबसे बड़ी मुश्किल काम होता है इसलिए बहुत ही इजी तरीके से ऐसे बनाएंगे तो बहुत आसा में गाजर में फ्रेंड्स जो पीला वाला पार्ट सुता उसको थोड़ा सा लंबे में और पतला कारें जिससे वो ऐसे रेज से निकलाएं जैसे आप भिजते हैं तो आता है वो आजाएगा फ्रेंड्स गाजर हमारी कट गेगे फ्रेंड्स अब इसको उम करेंगे वाल बॉल करते हैं फ्रेंड्स इसमें पानी न डालें प्रेशर आने पर गैस मीडियम प्लेंपे कर दें तीन प्रेशर आजाए फिर गैस बन कर देंगे जब तक हमारी काजर अपके तयार होगी फ्रेंड्स इधर हम चढ़ा देते हैं चूटे पे दूद्स जो की थोड़ा फ़क जाए, । आज़ा हो जाएं गाजर हमारी पक गई फ्रेंड्स इसको मैस कर लेते हैं फ्रेंड्स कोई मैसार हो जिससे आप कर पाएं उस से कर इसको अफोलें करती है अधर फ्रेंड रोश्म कर लेते हैं राइछी आपको छूप कर लेमिरेशसों के बने बहुत इसे हम डिड़ेते हैं इसे कूट और हेलाइची को फ्रेंड जितना कूट झाये अर्डेन के बना 조ह कोटेफ हुआ इसको गैपको दढ़ दर्दर रखना है देखे फ्रेंट ऐसा और दूसरी तरफ्रेंट्स गडाही में डालते हैं तो चमंचगी और गजर को अच्छे से भून लेते हैं फ्रेंट्स देशीगी से प्लेवर बहुत अच्छा आता है 5-7 मिनट तक इसको भूझने पर अधुन के तो दिश्या होता इंदुन होता है कि इसको इसको फ्रेंट्स योड़ा सआ रहता है वह भी खतम हो जाता इसमें और इसको इसको मैस करते हैं पानी खतम हो जाए जब हम इसको 57 मिनट भून लेते हैं तो डालते हैं इसमें चीनी फ्रेंट्स मीठा आप अपने स्वाथ के अनसार डालें कुछ लोगों को बहुत मीठा पसंद होता है कुछ को भूनते समय फ्रेंट्स गैस को मीडियम लोग आच पे रखें और इसमें डालते हैं अब द दो किलो गाजर में डेल किलो दूद का इस्तेमाल कियें फ्रेंट्स और यह देखिए हमारे हल्वे कंसेस्टेंसी देखिए फ्रेंट्स अब इसमें हम डालेंगे अपना ड्राइब टोड्स जो मैं कूट के रखे हुए हैं और इलाजची और इसको बारा पर भून देंगे और थोड़ा सा क्रीमी ट्रेक्शर देने के लिए फ्रेंट्स इसमें डालते हैं क्रीम जो कि हम घर की तोड़ से निकाल के रखे हुए हैं क्रीम डालने के फ्रेंट्स मीडियम लो आज़ पे पांच में तक भून के भून लेते हैं फिर हमारा हलवा तयार है देखे फ्रेंड्स ठंडी के मौसम में गरमा गरम गाजर का हलवा बहुत अच्छा लगता है आप भी बनाए फ्रेंड्स आपको कैसा लगा बताईएगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करे नए हो तो सब्सक्राइब करें तैंक यू फ्रेंड्स